या देवी सर्व भूतेसु मादुर्गा रूपेण संस्थिता नमस्तस्याई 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 नमो नमह ओम दुम दुर्गाई नमह दुस्तों आज की वीडियो में आप सुनेंगे दुर्गा शप्तशती का ग्यारवा अध्याई तो मा भगवती दुर्गा का अपने मन में ध्यान करते हुए इस कथा का श्रवन करते हैं और दुर्गा शप्तिशती के ग्यारवे अध्याई में देवताओं द्वारा देवी की श्तूती तथा देवी द्वारा देवताओं को वर्दान प्राप्त होने का वर्णन मिलता है। रिशी कहते हैं, देवी के द्वारा यहां महा द्यात्य पती शुंभ के मारे जाने पर इंद्र आधी देवता अगनी को आगे करके उन कात्याइनी देवी की श्तूति करने लगे, उस समय अभिष्ट की प्राप्ती होने से उनके मुख कमल दमक उठे थे और उनके प्रकास से दिशाएं भी जगमगा उठी थी, देवता बोले, शरणागत की पीडा दूर करने वाली है देवी, हम पर प्रसन्न हो, संपरण जगत की माता प्रसन्न हो, है विश्वेश्वरी, विश्वकी रक्षा करो, है देवी, तुम ही चराचर जगत की अधीश्वरी हो, तुम इस जगत का एक मात्र आधार हो, क्यूंकि प्रिथवी रूप में तुम्हारी ही स्थिती है, हे देवी, तुम्हारा पराक्रम अलंग नी है, तुम ही जल रूप में स्थित होकर संपुरण जगत को तृप्ट करती हो, तुम अनंत बल संपन्ने वैश्वी शक्ति हो, इस विश् इसुती क्या हो सकती हैं तुम तो स्टवन करने योग पदार्थों से पढरे एवं परावाड़ी हो जब सर्वसरूपा देवी स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली हो तब इसी रूप में तुम्हारी स्थूति हो गई तुम्हारी स्थूति के लिए इससे अच्छी उप्तियां और क्या हो सकती हैं बुद्धी रूप से सब लोगों के हिदय में विराजमान रहने वाली तथ स्वर्ग एवं मोक्ष प्रदान करने वाली हे नारायनी देवी तुम्हे नमस्कार है कला कास्था आधी के रूप में क्रमशा परिणाम अर्थात अवस्था परिवर्तन की ओर ले जाने वाली तथा विश्व का उपसंगहार करने में समर्थ नारायनी तुम्हे नमस्कार है हे नारायनी तुम सब प्रकार का मंगल प्रदान करने वाली हो। तुम ब्रह्मानी का रूप धारन करके हंसों से जुते हुए विमान पर बैठती तथा कुश मिश्रित जल शिड़कती रहती हो। तुम प्रसन हो। शिवदूती रूप से दैत्यों की महती सेना का संघार करने वाली भयंकर रूप धारन तथा विकट गर्जना करने वाली हे नारायनी तुम्हें नमसकार है। दाढ़ों के कारण विकराल मुख धारन करने वाली मुंड माला से विभूशित मुंड मर्दिनी चामुंडा रूपा नारायनी तुम्हें नमसकार है। मेधा, सरस्वती, वरा अर्थात स्रेष्ठा, भूती अर्थात एश्वर्य रूपा, बाभ्रवी अर्थात भूरे रंकी अत्वा पार्वती, तामशी अर्थात महाकाली, नियता अर्थात संयम परायना तथा ईशा अर्थात सब की अधिश्वरी, रूपीणी नारायनी विरूपा दुर्गे देवी सब भयों से हमारी रक्षा करो तुम्हें नमस्कार है। प्रकार रक्षा करें जैसे माता अपने पुत्रों की बुरे कर्मों से रक्षा करती है। हे अंबिके तुमने अपने स्वरूप को नेक भागों में विभक्त करके नाना प्रकार के रूपों से जो इस समय इन धर्म द्रोही महाद्यत्यों का संगहार किया है। सब दूसरी कौन कर सकती थी। विद्याओं में ज्यान को प्रकासित करने वाले शाष्त्रों में तथा आधिव्याक्यों अर्थात वेदु में तुम्हारे शिवा और किसका वर्णन है। तथा तुमको छोड़कर दूसरी कौन ऐशी शक्ती है जो इस विश्व को अज्यानमे घोर अंधकार से परिपूर्ण ममतारूपी गड़े में निरंतर भटका रही हो। पुर्वक तुम्हारे सामने मस्तक जुकाते हैं वे संपुर्ण विश्व को आश्रे देने वाले होते हैं। संसार के लिए उस उपकारक वर को मैं अवश्य ही दूँगी। तब देवता बोले हे सरविश्वरी तुम इस प्रकार तीनों लोकों की समस्त बाधाओं को शांत करो और हमारे शत्रूओं का नास करती रहो। तब देवी बोली हे देवताओं वैवश्वत मनवंतर के 28 वे युग में शुंभ और निशुंभ नाम के दो अन्य महादयत्य उत्पन होंगे। तब मैं नंद गोप के घर में उनकी पत्नी यशोदा के गर्भ से अवत्तिरन हो विंध्याचल में जा कर रहूँगी और उक्त दोनों असुरों का नाश करूँगी। और पानी का अभाव हो जाएगा। उस समय मुनियों के स्तवन करने पर मैं प्रिथ्वी पर आयोनिजा रूप में प्रकट होंगी और सौ नेत्रों से मुनियों को देखूंगी। अतह मनुष्य सताक्षी इस नाम से मेरा किर्थन करेंगे। हे देवताओं उस समय मैं अपने शरीर से उत्पन हुए साको द्वारा समस्त संसार का भरन पोसड करूँगी। जब तक वर्षा नहीं होगी तब तक वे साक ही सब के प्राणों की रक्षा करेंगे। ऐसा करने के कारण प्रिथ्वी पर्षा कंभरी के नाम से मेरी ख्याती होगी। उसी अवतार में मैं दुर्गम नामक महादयत्य का भी वद करूँगी। इससे मेरा नाम दुर्गा देवी के नाम से प्रिशिद्ध होगा। फिर मैं जब भीम रूप धारण करके मुनियों की रक्षा के लिए हिमाले पर रहने वाले रक्षसों का भक्षड करूँगी उस समय सब मुनि भक्ती से नतमस्तक होकर मेरी स्तूति करेंगे तब मेरा नाम भीमा देवी के रूप में विख्यात होगा जब अरुण नामा की दैत्य तीनों लोकों में भारी उपद्रव मचाएगा तब मैं तीनों लोकों का हिद करने के लिए छेह पैरों वाले असंक्य भ्रमरों का रूप धारण करके उस महा दैत्य का वद करूँगी के अंतरगत देवी महात्य में देवी स्तूती नामक ग्यार्मा अध्याय पूरा हुआ